चैनल को लाइक करे और सब्सक्राइब करे बादोगोटा में वनवासी रामकता की तैयारिया पूर्ण इस्तल का जायजा लेने पहुचे मंत्री राम की सोरकावरे 22 मई को निकलेगी कलस यात्रा परस्वाड के ग्राम भादोगोटा में कतावाचक पंडित धिरिन सास्थ्री का आगमन 23 मई को होने जा रहा है जहां वे 23 मई और 24 मई को वनवासी रामकता का वाचन करेंगे शाम को दिविदरबार भी लगाएंगे जिसके भव आयोजन की तैयारिया वनवासी सिवा समीती परस्वाडा द्वारा लगभग पूरी कर ली गई है तोदिव से कतावाचन के लिए तकरीबन पाच लाख लोगों के बैटने की विवस्ता की गई है समुचे कतावाचन कारिक्रम का योजन वनवासी सिवा समीती परस्वाडा के तत्वदान में आयो जीत होगा परस्वाडा के हरदैस्तल स्री राम मंदिर प्राण्गन से 1100 कलस के साथी कलस यातरा निकाले जाएंगे जो नगर के मुख्य मार्ग से बीजा टोला होकर भादुखोटा पंडाल पहुचेंगे शाथी आदिवासी भाईयों द्वारा दो दिव्वस्तर के लिए 24 गंटे रामधनु का कारिक्रम आयोजीत किया गया है शाथी केवल 24 माई को कतावाचन से पूरो शाम चार बज़े से पंडे धिरेंद क्रशास्तर के द्वारा दिव्वे दरबार का आयोजन किया गया है मंतरी रामकिसोर कावरे ने कहा कि सरदालों के लिए समुची विवस्ता की गई है जैसे पार्किंग भोजन पानी बैठक की विवस्ता के साथ मेड़किल मेडिकल की भी विवस्ता की गई है नक्षल प्रभावी छेतर में आयोजन हो रहा है इस हेतू सुरक्षा के लिहाजे से बड़ी संक्या में पुलीस के जवानों की तैनाती भी आयोजन स्तल के चार ओर किया जाएगा 23 मई 24 मई जैसे कि आप सबको पता है कि बागेश्वर भाम के पिताधिस पंडित भिरेंदर सास्तु जी का रामकथा का कारका में हाँ आयोजित है वनवासी सेवा समीती के सहयोग से आयोजन में ये कारका मायोजित है चुकि मैं इस्विधान सावा का प्रतम सेवक हूँ मैं कल भी कहा था आज भी कह रहा हूँ और मेरी जिम्मेदारी है कि कोई भी धार्मेक अध्यात्मेक सांस्क्रेतिक संपूर्ण भिकास को लेकर मैं काम करता हूँ जब पंडित धेरेंद्र सास्त्री जी 20 विख्यात संथ हैं और इस छोटे से जगहां पर आ रहे हैं जब केंद्गर हम सब जबाब दारी है कि ओवां कर करमव धिभे हैं जैसे कि हम सब लोग देखते हैं आप शबलोग वी चैनलों में ते लहां पतना का हूं चाहे पनागर का हम इन सरे रहे तर्दी का दी इतने जंदत्र आती कि लॉककित पार कू पयां और चार चोपन ने रहे उसकी वश्ता को देकर और जहां कभी यहां फे तो ठीक करने काम कर रहे हैं अभी हमारे पास में दो दीन है कल विशाल कलस्यात्रा है करीब दो तीन घंटे कथा रहेगी और उसके बाद में फिर दिव्य करेशी दर्स हमारा दिवयवगा हुगा दिवयदर वहां किर्कम्त प्राण होगा और वह कितने बज़ेगर टक improved लेकर ने हिसारी जनकारी कि यह सब लोग लेटे जा रहे हैं चुकि हमारे सनातन धर्म के लोग हैं जो हिंदुतों को मानते हैं प्रभु राम को मानते हैं ऐसे सभी लोग यहां पर सामिल हो रहे हैं और चुकि हम सब लोग इस बात को जानते हैं कि वनवासी कथा जो है वो प्रभु राम जी के जीवन पर प्रभु राम जी के चरित पर य कैसे बर्णन को सुनने के लिए समझने के लिए और प्रभु राम जी मर्यादपुरु सुत्तम राम कैसे कहला है इन्हें सभा सभी विशाय को लेकर महराज जी का यहां पर कथा वाचन होगा तो मैंने आज भी अपील किया हूं आपके माध्यम से भी सभी सद्धालूं को सभी सुतागर्ण को अभी सभी छेत्रवाश्यों से भी मैं व्यक्तिगत निवेदन भी किया हूं व्यक्तिगत कार्ड भी पहुंचाया हूं लेकिर आपके चैनल के माध्यम से भी अपील करता हूं वे आएं सब लोग और आप देख रहें हैं मालग हट खबर अभाब